Testy Codeiz, मेरा नाम आशीष है और आज हम लोग देखने वाले हैं अपने angular Ecommerce project के नेक्स्ट पार्ट के बारे में, जिसमें आज हम कवर करने वाले हैं प्रोडक्ट सेक्शन के को। प्रोडक्ट सेक्शन में हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से हम प्रोडक्ट सेक्शन को आईडी के थ्रू गेट करते हैं और भी बहुत सारी चीज़ सीखेंगे। उससे पहले मैं अपना डेमो दिखा देता हूँ अपना प्रोजेक्ट का। हमारा प्रोजेक्ट पहले विजुअल स्टूडियो कोड पे ओपन है और यहाँ हमने सर्व करने के लिए कमांड दे रखा हूँ और हम दूसरे टर्मिनल पे हमने क्या कर रखा है, अपना जेसन सर्वर रन करा लिया। ये देख सकते हैं आप, प्रोडक्ट कैटेगरी समथिंग समथिंग ये दिख रहा है और यहाँ पर हमने दूसरे पे रन करा रखा है ng serve -o। Ng serve हमारा एप्लीकेशन को सर्व करता है जो कि लोकल होस्ट 4200 पे ओपन करता है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ इसको और देख लेता हूँ कभी हमारा अभी तक हमारा प्रोजेक्ट कैसा दिख रहा है। तो अभी तक हमारा प्रोजेक्ट कुछ ऐसा दिख रहा है, यहाँ पे सारे प्रोडक्ट आ रहे हैं। ठीक है, और इस प्रोडक्ट पे अगर हम स्लैश करते हैं, स्लैश प्रोडक्ट्स, तो हमारे यहाँ पे प्रोडक्ट्स लिस्टिंग होती है। तो यहाँ पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ, ये 2 टाइम्स हो गया, यहाँ पे जैसे मैं प्रोडक्ट्स क्लिक करता हूँ वैसे ही यहाँ पे हमारे प्रोडक्ट्स दिख रहे हैं। अब इस प्रोडक्ट्स की हाइट एंड विड्थ तो अभी मैनेज नहीं है, उसको आप लोग अपने अकॉर्डिंग मैनेज कर लीजिएगा, बट इसको मैं आज दिखाऊंगा। जैसे कि इसकी आईडी कितनी है, इसकी आईडी कितनी है, ये सारी आईडी यहाँ पे आपको दिखेगी। जहाँ पे मैं माउस कर्सर मूव कर रहा हूँ इस जगह पे आपको इसकी सारी चीज़ की आईडी दिखेगी जिस पे क्लिक माउस ले जाऊंगा। ठीक है, तो उसी आईडी के बेसिस में हम उसको ओपन कराएंगे, पर्टिकुलर प्रोडक्ट को दिखाएंगे कि उस प्रोडक्ट के डिस्क्रिप्शन क्या है, टाइटल क्या है, प्राइस क्या है, कितने साल की वारंटी ये है, कितना रेटिंग है, ये सारी चीज़ें हम वहाँ पे डिस्प्ले कराने वाले हैं। तो आज हम इसी को देखेंगे। तो फिलहाल अभी तक हमारा प्रोजेक्ट इतना हुआ है, तो चलो शुरू करते हैं और आगे स्टार्ट करते हैं। उससे पहले चलते हैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड में और वहाँ देखते हैं क्या हमें चेंजेस करने हैं। ओके, सो अभी तक हमने इतना कर लिया हूँ कि हमने यहाँ पे कैटेगरी बना लिया है, कैटेगरी सारे लिस्टेड हो रहे हैं और यहाँ पे कुछ हमारे आइटम्स दिख रहे हैं। ठीक है, तो अभी फिलहाल हमने छोटे से जो चेंजेस करना है इस कैटेगरी वाले सेक्शन में करना है कि इसका यहाँ पर जैसे माउस ले जाता हूँ, यहाँ पे आप जहाँ मैं माउस मूव कर रहा हूँ यहाँ पे आप इसका URL देखिएगा, अभी हैश दिखा रहा है सारे पे। तो इस हैश की जगह इसकी कैटेगरी की आईडी मुझे गेट करनी है। तो आईडी गेट करने के लिए बहुत छोटे चेंजेस हैं, चलो मैं आपको दिखाता हूँ। विजुअल स्टूडियो कोड पे आना और अपने साइड बार कंपोनेंट पे आना, उसके नीचे जो category.ts है यहाँ पर मैंने आईडी और कैटेगरी नेम लिया, ठीक है, तो आपको सिंपल HTML पे आना है और ये जो हमारा सेक्शन है इसको सिंपली से यहाँ से कट करना। कट करने के बाद आप इस व्यू वाले सेक्शन पे पेस्ट कर देना। उसके बाद आप यहाँ जो हैज है यहाँ पे डायरेक्ट पुट करना है category category slash curly bracket open and close interpolate करना, .id, और यहाँ पे आईडी ऑटोमेटिकली ये गेट कर लेगा। सेव करेंगे, सेव करने के बाद एक बार रन करा के दिखा देते हैं आपको। अब यहाँ पे मैं जैसे ही माउस ले जा रहा हूँ, यहाँ आप देख सकते हैं इस जगह पे लोकल होस्ट :4200/ करके कैटेगरी की आईडी दिखेगी। ये देखिए, ये 5 कैटेगरी की आईडी है, ये 4 है, ये 3 है, ये 2 है। इस चीज़ को मैं जूम नहीं कर सकता इसलिए नहीं दिखा पाऊंगा, बाकी इस पे आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से दिख रहा है, ठीक है। सो ये छोटा चेंजेस था। अब हम सेम इसी तरीके से इस प्रोडक्ट के आईडी के लिए करने वाले हैं। तो प्रोडक्ट की आईडी के लिए अभी चलो हम दिखाते हैं, लेकिन उसके लिए सबसे पहले view all product by category को हम सेट करने वाले हैं। तो view all product by category को सेट करने के लिए हमें सब चीज़ को पहले अगेन कोलैप्स कर देते हैं और व्यू ऑल प्रोडक्ट पे आते हैं और इसका पूरा कंटेंट मैं यहाँ से कॉपी करने वाला हूँ। मैं यहाँ से कॉपी करा और इसको क्लोज भी कर दे रहा हूँ, इन सारी चीज़ को क्लोज कर दे रहा हूँ जिसका कोई काम नहीं है। मैं यहाँ पे आया, इसको क्लोज किया, इसको क्लोज किया, ये सारी चीज़ों को मैं क्लोज कर दिया। यहाँ पे साइड बार को भी क्लोज कर दिया और व्यू ऑल प्रोडक्ट को भी क्लोज कर दिया और इसको भी क्लोज कर दिया। अब हम कैटेगरी को ओपन करेंगे तो इसके HTML पे आते हैं और यहाँ पे I think हमने ऑलरेडी पेस्ट कर रखा है, लेकिन फिर भी कंट्रोल A करता हूँ, C copy करता हूँ और इसको कैटेगरी पे पेस्ट करता हूँ। अब उसके बाद इसके TS पे देख लेता हूँ कुछ चेंजेस करना है। तो TS पे भी हमने कुछ चेंजेस नहीं करना है, सेम उसी तरीके से यहाँ पे पिछले वाले का कोड यहाँ पे होगा, बस सिंपल से यहाँ पे एक्टिव राउट में यूज कर रहा हूँ सर्च करने के लिए। कैटेगरी सर्च कैटेगरी करेगा तो उसके लिए मुझे आईडी गेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे थोड़े से चेंजेस हमने ये कर रखे हैं। एक सर्च कैटेगरी नाम का वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूँ, उसको कैटेगरी टाइप बताया, ये जो हमने कैटेगरी इंटरफेस बनाया था कैटेगरी टाइप बताया। और उसके बाद यहाँ पे हमने प्राइवेट तरीके से दो फाइलें इंजेक्ट की हैं, और एक्टिव राउट को और प्रोडक्ट सर्विस को। उसके बाद ng on init पर हमने इसको दोनों को सब्सक्राइब किया हूँ, सिर्फ दोनों डेटा को सब्सक्राइब किया हूँ, एक्टिव राउट को सब्सक्राइब किया हूँ, एक्टिव राउट के थ्रू हम डेटा की आईडी ले रहा हूँ, और प्रोडक्ट सर्विस में सर्च कैटेगरी के थ्रू हम क्या कर रहे हैं, डेटा ले रहे हैं, कैटेगरी डेटा ले रहे हैं, ठीक है। सिर्फ इतना किया हूँ। अब इसको थोड़ा HTML पे आते हैं और HTML पे यहाँ पे जहाँ प्रोडक्ट बाय नेम है यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसको राउट करता हूँ। तो यहाँ पे मैं दूंगा राउटर लिंक, ये वाला राउटर लिंक नहीं, RM ये भी नहीं चाहिए, तो राउटर मैं मैनुअल कर रहा हूँ, लिंक is equal 1 second, मैं राउटर लिंक नहीं करूँगा, यहाँ पे डायरेक्टली मैं दूंगा प्रोडक्ट, मैं प्रोडक्ट के थ्रू ले रहा हूँ, प्रोडक्ट स्लैश अर्ली ब्रैकेट के अंदर नाम से प्रोडक्ट डॉट ID, और मैं कॉपी करूंगा। अब मैं देखता हूँ इसमें कोई एरर तो नहीं आ रहा। मैं यहाँ पे आया और माउस ले जा रहा हूँ, अभी भी हमारा इसकी आईडी नहीं गेट कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे इसकी आईडी दे रहा है लेकिन यहाँ प्रोडक्ट की आईडी नहीं दे रहा है। प्रोडक्ट बाय कैटेगरी पे मैं मान लो 3 कैटेगरी क्लिक किया तो नहीं दिया, ठीक है। तो मैं इसको देख लेता हूँ। ओके, तो एक्चुअली मैं अभी कैटेगरी में चेंज कर रहा हूँ, मुझे कैटेगरी में भी चेंज करना और ऑल प्रोडक्ट पे चेंज करना। ऑल प्रोडक्ट पे भी हमने किया नहीं, प्रोडक्ट पे जो प्रोडक्ट नेम है इसकी जगह पे मैं करने वाला हूँ, इसको हटाता हूँ हैश को, और यहाँ मैं देता हूँ प्रोडक्ट्स स्लैश कर्ली ब्रैकेट के अंदर and close products product dot ID। अब ये क्या करेगा, इस प्रोडक्ट्स के अंदर स्लैश करेगा, जाएगा और प्रोडक्ट डॉट ID को गेट करेगा, ठीक है। जब भी मैं माउस प्रोडक्ट डॉट नेम पे माउस ले जाऊंगा, यहाँ पे प्रोडक्ट की आईडी इसको बताना चाहिए। सो चलो देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे आया ब्राउजर पे, अब मैं यहाँ पे सपोज जा रहा हूँ तो इसकी आईडी 2 बता रहा है, यहाँ पे आ रहा हूँ तो इसकी आईडी 1 दिखा रहा है, ठीक है। अब इस पर मैं क्लिक करूंगा तो 1 वाली आईडी ओपन होनी चाहिए, ठीक है, बाई कैटेगरी के थ्रू। सो कैटेगरी के थ्रू अब हम कैटेगरी वाले को भी यहाँ से चेंज करेंगे, तो कैटेगरी वाले पे भी सेम एज it is करने वाले हैं। प्रोडक्ट्स यहाँ करता हूँ मैं और सेव करता हूँ। अब मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, प्रोडक्ट्स में यहाँ पे आया, मैं फर्स्ट वाले पे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो अब हमारा यहाँ पे ओपन नहीं हो रहा, लेकिन दोनों जगह पे हमारा कैटेगरी सेट हो गया है, ठीक है। तो अब हम इसके पर्टिकुलर कैटेगरी वाइज ओपन करने वाले हैं, तो अभी हम आपको दिखाते हैं कैसे कैटेगरी वाइज ओपन करेंगे, ठीक है। यहाँ पे सारे शर्ट का यहाँ पे आप इस साइड पे देख सकते हैं सारी चीज कैटेगरी दिख रही है। इसकी आईडी 4 है, इसका आईडी 5 है, इसका आईडी 6 है, 9 है, इसकी आईडी 10 है, इसकी आईडी 7 है, तो इस तरीके से है, ठीक। तो अब इसकी कैटेगरी के थ्रू हम इसको ओपन करने वाले हैं। बट यहाँ पे हमने जो ऑल प्रोजेक्ट पे यहाँ मैंने प्रोडक्ट्स लिया हूँ, मैं इस प्रोडक्ट्स में नहीं मूव करने वाला हूँ क्योंकि हमें व्यू प्रोडक्ट पे करना है, इस वाले प्रोडक्ट पे करना है, ठीक है। इस वाले कंपोनेंट पे प्रोडक्ट को दिखाना है। तो यहाँ पे क्या करूँगा, इसके राउटिंग चेक करूँगा। राउटिंग पे आया मैं और यहाँ मैंने व्यू प्रोडक्ट दिया हूँ, तो इसकी राउट को कॉपी करता हूँ और मुझे राउटर लिंक के थ्रू करना है इसको, ठीक है, href के थ्रू नहीं। तो मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पर मैं राउटर लिंक दूंगा, राउटर लिंक सेव करके चेक करता हूँ एक बार। परफेक्ट, यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोडक्ट्स के अंदर व्यू प्रोडक्ट दिख रहा है, ठीक है। Localhost:4200/products/view product ID 1, ID 2, ID 3, ठीक है। तो अब हम इस पे जब क्लिक करेंगे तो हमें व्यू प्रोडक्ट पे दिखाना चाहिए, देखो यहाँ पे दिखाना चाहिए। ये देखो ऑटोमेटिकली रिडायरेक्ट कर रहा है मुझे, third number ID product number name 3 दे रहा है, यहाँ पे आईडी 3 दे दे रहा है, ठीक है। बैक करता हूँ। अब मैं फिर से मान लो मैं सपोज इस 9 वाली आईडी क्लिक करता हूँ, 9 वाली आईडी क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ प्रोडक्ट नेम एंड यहाँ आईडी मेरा दिखा रहा है। तो अब इसको भी मुझे डायनेमिकली लाना है, यहाँ पे ये सारी चीजें भी सेट करूंगा, आपको दिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप, एक एक चीज दिखाऊंगा, लेकिन आप सेम फॉलो करिएगा, अदर कोई कॉपी मत करिएगा, ठीक है। अपने से कुछ मत बनाइएगा अभी। अभी थोड़े थोड़े जो चेंजेस होंगे उसको मैं लास्ट में देख लूंगा, लेकिन कुछ कुछ चेंजेस मैं यहीं पे मॉडिफाई करते चल रहा हूँ। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होगा बट ध्यान से देखना, समझना और कोड को कॉपी करना आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि वैसे भी ये angular है, रिएक्ट नहीं है कि बहुत जल्दी समझ में आ जाने वाला है, angular थोड़ा टाइम लेता है। अब मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, अपने view all product by category पे आता हूँ और यहाँ पे जो HTML है एक्चुअली सारा पेज सेम सेम हो जा रहा है, तो मुझे थोड़ा समझ नहीं आ रहा कि कैटेगरी कहाँ वर्क कर रहा है और ऑल प्रोडक्ट कहाँ वर्क कर रहा है। तो इसको सिस्टम से करने के लिए हम यहाँ पे एक टू टैग लगाते हैं और यहाँ मैं टाइप कर दे रहा हूँ, बता दे रहा हूँ showing result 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 by category, ठीक है। मैं इतना दे दूंगा तो एक्चुअली ये समझ में आएगा कि बाय कैटेगरी के थ्रू ये सर्च किया जा रहा है, ठीक है। Let me check one second. Suppose मैं यहाँ पे भी मेरा प्रोडक्ट दिख रहा है, अभी मेरा बाय डिफॉल्ट प्रोडक्ट से दिख रहे हैं, लेकिन जब मैं कैटेगरी के थ्रू इलेक्ट्रॉनिक्स पे मैं क्लिक करूं तो मुझे Showing result by product से दिखे, ठीक है। ये सारी चीजें मुझे दिखनी चाहिए, ये 4 नंबर कैटेगरी दिखना चाहिए, ये दिखना चाहिए, ये सारी चीजें बाय डिफॉल्ट URL पे दिखना चाहिए। बट यहाँ पे अभी नहीं दिख रहा, तो ये सारी चीज को मैं अभी चेक करूंगा किस लिए नहीं दिख रहा। तो यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे हमारी कैटेगरी आईडी नहीं मिल रही, इसलिए इसको यहाँ से हटाता हूँ और प्रोडक्ट्स पे देखता हूँ। यहाँ पे सपोज वुमेन पे क्लिक करता हूँ, ये 3 नंबर यहाँ पे जंप होता है, बट राउटिंग ओके। तो I think यहाँ पे हमने एक राउट में प्रॉब्लम किया है। मुझे यहाँ पे प्रोडक्ट्स देना चाहिए, क्योंकि कैटेगरी में जब भी मैं देख रहा हूँ तो वहाँ पे प्रोडक्ट्स ऐड होके आ रहा है। और यहाँ पे मैं प्रोडक्ट्स करके एक बार चेक कर लेता हूँ क्या ये वाला कोड हमारा चलता है कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे मैं कोई रॉकेट साइंस नहीं कर रहा हूँ, मैं भी एक लॉजिक लगाता हूँ, मैं भी सेट कर रहा हूँ सारी चीजों को और सारे मॉड्यूल को सही सेट कर रहा हूँ। राउटिंग यहाँ मैं चेक किया, राउटिंग में सही है, सब कुछ सही है, तो वो क्यों नहीं रहा, ठीक है। तो बेसिकली मैं इसको एक तरीके से मैं ट्राई मार रहा हूँ और एक बार चेक करता हूँ अपने ब्राउजर पे कि हमारा रन होता है, क्लियर होता है कि नहीं। एक बार इंस्पेक्ट भी कर लेता हूँ मैं इसको, देख लेता हूँ एक्चुअली एरर क्या दे रहा है, कोई ना कोई एरर तो यहाँ पे होगा, इस वजह से प्रॉब्लम कर रहा होगा। सो एक बार मेरा प्रोजेक्ट रन हो जाए। यहाँ पे मैं कंसोल पे क्लिक करता हूँ, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, अभी भी नहीं आ रहा। अब मेरा प्रोजेक्ट रन हुआ, maybe it will work. मैं यहाँ पे कैटेगरी इलेक्ट्रॉनिक्स पे क्लिक कर रहा हूँ, अभी भी नहीं हो रहा, इलेक्ट्रॉनिक्स पे भी नहीं हो रहा। तो मेरा प्रोजेक्ट एक बार रिस्टार्ट हो गया है, तो एक बार अब चेक कर लेते हैं कि कोई एरर तो नहीं है। यहाँ पे देख लेते हैं, ये देखो यहाँ पे प्रोजेक्ट हमारा रन हो गया है और यहाँ पे अगेन मैं इलेक्ट्रॉनिक्स पे क्लिक कर रहा हूँ। ओके परफेक्ट, ये हमारा वर्क होने लगा, ठीक है। Showing result by category, अब कैटेगरी के थ्रू हमारा यहाँ रिजल्ट शो करेगा, ठीक है। तो जिस हिसाब से कैटेगरी में हमारा डेटा रहेगा उसी हिसाब से यहाँ पे शो होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो अब हम जो रिजल्ट कैटेगरी में दिख रहा है उसको पूरा दिखाने वाले हैं अपने सेक्शन। तो मुझे यहाँ पे कुछ चेंजेस और करने हैं, जैसे सर्विसेज पे पहले तो मुझे चेंजेस करना है कि प्रोडक्ट सर्विसेज.ts पे आना है और वहाँ पर मैंने जहाँ, एक सेकंड मैं आपको दिखाता हूँ, प्रोडक्ट सर्विस.ts पे आया और यहाँ पे जो मैं सर्च कर रहा हूँ गेट सर्च, ये है सर्च कैटेगरी बाय प्रोडक्ट। यहाँ पे मुझे क्या करना है, ये स्लैश नहीं रहेगा, टर्नरी ऑपरेटर रहेगा, क्योंकि जब भी URL पे सर्च हिट होगा तब भी टर्नरी ऑपरेटर के थ्रू सर्च होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको पहले एक चीज तो ये सेट कर लेता हूँ, एक बार चेक करते हैं। सपोज अब देखो यहाँ ऑटोमेटिकली लिस्ट होने लगा, टर्नरी ऑपरेटर लगाते ही ये सपोज होम 4 नंबर आईडी की जितने डेटा है मेरा सर्च करें, 4 नंबर आईडी डेटा पे सिर्फ 4 ही नहीं आ रहा, सारे के सारे डेटा आ रहे हैं। तो हम चाहते हैं कि आईडी वाइज आए, ठीक है, जिसकी आईडी जो हो वही आए, क्योंकि देखो 4 नंबर आईडी पे हमारे सारे डेटा वही दिख रहे हैं जो डेटा हमने सेव किए हैं। तो डेटाबेस पे आते हैं db.json पे और यहाँ देख लेते हैं db.json पे।
इसकी आईडी 7 है, इसकी आईडी 9 है, लेकिन सारे 4 नंबर आईडी को मुझे सर्च करना था, सिर्फ 4 वाले को आना था, लेकिन सारे आ रहे हैं। तो इसको चलो एक बार फिल्टर करते हैं और सेट करते हैं किस तरीके से होता है, ठीक है। सारी डेटा लिस्टिंग होना चाहिए यार। ओह my God, actually मेरा एरर यहाँ पर है कि जो मैंने यहाँ पर एरे ऑफ ऑब्जेक्ट बनाया है, यहाँ पे कैटेगरी आईडी बहुत गंदी तरीके से सेट किया हूँ, ठीक है। कैटेगरी आईडी कैटेगरी आईडी तो यहाँ पे मुझे पहले कैटेगरी आईडी सही कर लेना चाहिए। कैटेगरी आईडी इसी के अकॉर्डिंग तो दिखाएगा, वहाँ पे हम डॉट कैटेगरी आईडी कर रहे हैं। तो यहाँ पे आईडी मैं इसको कॉपी करता हूँ, पूरा को कॉपी करा और सभी पे एक बार पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। ये हमने कंट्रोल जेड कंट्रोल, तो मैंने इसको यहाँ पे कॉपी किया पूरा और उसके बाद यहाँ पे मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ इसको। मैंने यहाँ पे पेस्ट किया, यहाँ पर भी पेस्ट कर दे रहा हूँ, यहाँ पे मैं 5 कर रहा हूँ, यहाँ पर 2 कर रहा हूँ, यहाँ पे 3 ऑलरेडी है तो मैं इसको ऑलरेडी रहने देता हूँ, कोई एरर नहीं है। यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और यहाँ पर भी मैं इसको पेस्ट करता हूँ, यहाँ पर मैं इसको 4 कर देता हूँ, यहाँ पर भी मैं इसको 2 है, 2 रहने देता हूँ और यहाँ पर मैं इसको 1 कर देता हूँ, ठीक है। ओके, सो ये हमारी कैटेगरी आईडी अभी सही हुई है। तो अब एक बार सेव करके रन कराते हैं, चेक करते हैं कि एरर तो नहीं है, मे बी एरर ना हो तो अच्छा ही है। 3 आईडी किया, अब परफेक्टली मेरा आ रहा है। 3 पे ओनली सिंगल एक वैल्यू आ रही है, ठीक है। यहाँ पे देख रहा हूँ तो यहाँ पे 2 वैल्यू है, 2 आ रही है, मतलब कैटेगरी ये कितना 2 कैटेगरी में 2 है। सिंगल फर्स्ट कैटेगरी पे ओनली फर्स्ट चीज है और फिफ्थ कैटेगरी में भी एक चीज है और यहाँ पर फोर्थ कैटेगरी में भी एक चीज है, बट यहाँ 3 कैटेगरी पे भी 1 चीज है और यहाँ पर 2 कैटेगरी पे 1 है। तो इसी तरीके से अब हमारा ये पूरा प्रॉपरली वर्क हो गया है। Get category by get result by category या Showing result by Category, आज हम इसको सेट कर लिए हैं। काफी कॉम्प्लिकेटेड था, मुझे भी करने में मेरा दिमाग हिल गया। तो आप लोग भी पेशेंस बना के वीडियो को फॉलो करके करेंगे तो आपको भी समझ में आएगा और बहुत अच्छे से हो जाएगा। चलो एक बार समझा देता हूँ कि कैसे हुआ है, ठीक है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे जो एरे ऑफ ऑब्जेक्ट में हमने एरे बनाया था कैटेगरी आईडी को, इसको आपको सही करना है। पहली चीज ये चीज देखना है, इसको सब लोग सही कर लीजिएगा। जल्दी जल्दी में थोड़ा सा चेंजेस हो जाते हैं तो उसके लिए परेशान मत होना, क्योंकि यार दिक्कत हो जाती है थोड़ा सा, ठीक है। सो यहाँ पे ये सारी चीज़ों को आप लोग मैनेज कर लेना। मैं इसको सेव कर देता हूँ और उसके बाद क्या करना है आपको, आपको अपने productservice.ts पे आना है। सबसे पहले productservice.ts पे आपको ये URL पे टर्नरी ऑपरेटर लगाना है। टर्नरी ऑपरेटर के बिना सर्च गेट नहीं वर्क करेगा आईडी के थ्रू, ठीक है। टर्नरी ऑपरेटर मस्ट है।
दूसरी चीज़ आपको क्या करना है, view all product and view product by category, view product by category, दोनों में आपको यहाँ राउटर लिंक पे आपको राउट देना पड़ेगा व्यू प्रोडक्ट का, ठीक है, प्रोडक्ट आईडी के थ्रू। और इसी सेम टेम्पलेट कॉपी करके या तो आप पेस्ट कर देना यहाँ पर व्यू प्रोडक्ट बाय कैटेगरी का। तो इतनी चीज़ें आज कर लेना, फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं आगे करना बताऊंगा, आगे दिखाऊंगा कि कैसे अपने व्यू प्रोडक्ट को कस्टमाइज कर डायनेमिक करते हैं। इसमें प्रोडक्ट का भी सिर्फ आईडी आ रहा है, इसका नेम भी हम डायनेमिक लाएंगे और इसका कार्ड भी डायनेमिक लाएंगे, मतलब डिस्क्रिप्शन, प्राइस, ये सारी चीज़ें डायनेमिक लाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट जरूर करें।